हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Physics by Toppers में। और लास्ट वीडियो में हमने स्टडी किया था Huygens theory by double refraction और नेक्स्ट टॉपिक है अपना यहाँ पर different type of images by double refraction. तो यहाँ पर आपके पास में जो द्वि अपवर्तन है उसके द्वारा बनने वाली जो डिफरेंट टाइप के प्रति प्रतिबिंब है या इमेजेस हैं उनको हमको स्टडी करना है। तो आइए हम लोग देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक। देखिए यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारे पास में अलग-अलग कंडीशंस हैं कि हम लाइट को प्लेन सरफेस पे, जो आपके पास में कैल्साइट क्रिस्टल है उसके सरफेस पे आप कैसे इंसिडेंट करते हैं, नॉर्मल करते हैं या पर्टिकुलर किसी एंगल पे करते हैं। और उसके साथ साथ में डिपेंड करता है कि आपके पास में जो कैल्साइट क्रिस्टल है उसकी ऑप्टिक एक्सिस जो है वो किस डायरेक्शन में है, कौन सी प्लेन में है, और इसके अकॉर्डिंग अपने पास में डिफरेंट टाइप का इमेज फॉर्मेशन होता है। तो इसके अंदर हम फर्स्ट कंडीशन लेते हैं। फर्स्ट कंडीशन क्या है अपने पास में, when optic axis perpendicular in the refract, uh, refracting surface and lying in the plane of incidence. Means जब प्रकाशिक अक्ष आपतन तल में द्विअपवर्ती पृष्ठ के लंबवत है। देखिए इसको हमें कैसे समझना है, यहाँ पर आपके पास में ये जो लाइट रेज है, है ना, ये लाइट रेज जो है ये नॉर्मल इंसिडेंस हो रही है, है ना। और हमने यहाँ पर क्या लिया है, ये आपके पास में सरफेस है किसका, कैल्साइट क्रिस्टल का। ये कैल्साइट क्रिस्टल का सरफेस है। इसके साथ साथ में जो कैल्साइट क्रिस्टल का ऑप्टिक एक्सिस है वो ये है परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, ये हमने ऑप्टिक एक्सिस कंसीडर किया है जो मैंने डैश से शो किया है। अब देखिए आपका ये जो टॉपिक है इसमें दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, एक तो आपको इसको कॉन्सेप्ट से समझना है और दूसरा आपको एग्जाम में इसका जो डायग्राम है वो भी आपको ड्रॉ करना है। तो हम दोनों चीज़ों को साथ में लेकर के चलेंगे। तो चलिए इसके लिए स्टार्ट करते हैं हम। फर्स्ट कंडीशन, फर्स्ट हमारे पास में है ऑप्टिक एक्सिस कैसा होना चाहिए, perpendicular in the refracting surface. तो देखिए ये आपका एक्स वाई जो है ये आपका रिफ्रैक्टिंग सरफेस है और इसके परपेंडिकुलर आपके पास में ये ऑप्टिक एक्सिस है जो आपके स्क्रीन के तल में, आपतन तल में या इंसिडेंट प्लेन में ही है। ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा इमेज फॉर्मेशन कैसे होगा। देखिए इमेज ड्रॉ करने के लिए हमने सबसे पहले क्या कंसीडर किया कि हमने कंसीडर किया हम लाइट को नॉर्मल इंसिडेंस कर रहे हैं, मतलब हम अभिलंब आपतन कर रहे हैं। ठीक है, ये हमने लाइट को नॉर्मल इंसिडेंस किया। जो यहाँ पर कैल्साइट क्रिस्टल का सरफेस एक्स वाई है, इस पर ये ए और बी पॉइंट पर जाकर के इसने स्ट्राइक किया। ठीक है, तो यहाँ पर अपने पास में ये लाइट जो है ये नॉर्मल इंसिडेंस हो रही है और इससे बनने वाला जो वेव फ्रंट है, जो तरंगाग्र है, आपतित तरंगाग्र, वो कितना है, ए बी है। अब लाइट जब यहाँ पर इंसिडेंट होगी तो अकॉर्डिंग टू Huygens theory, जो अकॉर्डिंग जो हाइगन्स के पॉस्टुलेट्स हैं वहाँ पर अपने पास क्या है, जैसे ही लाइट कैल्साइट क्रिस्टल के एक्स वाई सरफेस पर इंसिडेंट होगी तो इसके जो पॉइंट्स हैं ए और बी, ए और बी पॉइंट्स दोनों ही कैसे बिहेव करने लगेंगे, द्वितीयक तरंगिका के स्रोत की तरह से व्यवहार करने लगेंगे। Means we can say they These points A and B behave like as the source of secondary wavelets. तो आपके पास में ए और बी जो हैं दोनों पॉइंट्स जो हैं ये सेकेंडरी वेवलेट के सोर्स की तरह से बिहेव करेंगे। यहाँ से अपने पास में लाइट जो है वो फिल्टर होना स्टार्ट हो जाएगी। साथ ही में हमने ऑप्टिक एक्सिस कैसा लिया है, जो आपके पास में स्क्रीन का जो प्लेन है, मतलब जो आपका इंसिडेंट प्लेन है, जो आपका आपतन तल है, उसी में आपका ऑप्टिक एक्सिस है, लेकिन ये जो आपका कैल्साइट क्रिस्टल एक्स वाई है इससे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है। चलिए नेक्स्ट समझते हैं अब आगे इसमें जब ये जैसे ही कैल्साइट क्रिस्टल में स्ट्राइक करेगी तो आगे क्या होगा। देखिए यहाँ पर ज-, ये जो अपने पास में, अ, लाइट रे नॉर्मल इंसिडेंस हो रही है, जब ये ए पॉइंट पर जाएगी तो ए पॉइंट पर जाने के बाद में ये जैसे ही कैल्साइट क्रिस्टल पर स्ट्राइक होगी तो यहाँ पर लाइट जो है उस वो दो टाइप के वाइब्रेशंस में डिवाइड हो जाएगी, है ना, दो टाइप के कंपन में अलग-अलग हो जाएगी। कुछ वाइब्रेशंस हैं आपके पास में एज अ एक्स्ट्रा, मतलब कुछ वाइब्रेशंस इस टाइप से होंगे जो आपके पास में स्क्रीन के प्लेन में है, कुछ वाइब्रेशंस ऐसे होंगे जो स्क्रीन के प्लेन के परपेंडिकुलर हैं। Same as it is B में होगा, बी में भी कुछ वाइब्रेशंस जो हैं वो आपके पास में आपको म, स्क्रीन के प्लेन में मिलेंगे और कुछ वाइब्रेशंस आपको परपेंडिकुलर प्लेन में मिलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर अपने पास में क्या है कि यहाँ पर, यहाँ पर जो अपने पास में, अ, जो वाइब्रेशंस इस स्क्रीन के परपेंडिकुलर प्लेन में हैं वो वाइब्रेशंस किसके हैं, ऑर्डिनरी रे के हैं, ऑर्डिनरी रे के। तो ये जो वाइब्रेशंस है ऑर्डिनरी रे के, ये किस टाइप के वेव फ्रंट को बनाएंगे, ये स्फेरिकल वेव फ्रंट को बनाएंगे, मतलब ये, अ, जो गोलीय तरंगाग्र है उसको बनाएंगे। और इसके साथ साथ में जो वाइब्रेशंस आपके पास में स्क्रीन के प्लेन में है, आपकी स्क्रीन के प्लेन में है, वो वाइब्रेशंस बनाएंगे इलिप्टिकल वेव फ्रंट को, है ना, इलिप्सॉइडल वेव फ्रंट को, मतलब दीर्घवृत्तीय तरंगाग्र को बनाएंगे। तो यहाँ पर अपने पास में ये दोनों ही वाइब्रेशंस जो हैं, जो पॉइंट ए से और पॉइंट बी से फिल्टर होकर के आ रहे हैं, ये किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, ये डायरेक्शन में जा रहे हैं ऑप्टिक एक्सिस के प्रकाशिक अक्ष के। ये हमने कंसीडर किया है ये प्रकाशिक अक्ष है, तो ये प्रकाशिक अक्ष के डायरेक्शन में जा रहे हैं। और हमें पता है, हमने क्या स्टडी किया है कि चाहे आपके पास में पॉजिटिव क्रिस्टल हो और नेगेटिव क्रिस्टल हो, दोनों ही क्रिस्टल में जब हम ऑप्टिक एक्सिस के डायरेक्शन में चलते हैं तो ऑर्डिनरी रे और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे दोनों की वेलोसिटी कैसी होती है, सेम होती है। इस वजह से अपने पास में जो इन दोनों के वेव फ्रंट्स बनेंगे, ऑर्डिनरी रे का जो स्फेरिकल वेव फ्रंट बनेगा और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे का जो इलिप्सॉइडल वेव फ्रंट बनेगा, दोनों ही सेम स्पीड से एक साथ आगे बढ़ेंगे। और इन दोनों के एक साथ बढ़ने की वजह से हमें एक ही टाइप का वेव फ्रंट मिलेगा, मतलब जो हमारे पास में refractive, resulting refractive wave front है या परिणामी जो तरंगाग्र है वो आपको कैसा मिलेगा, सिंगल वन ही मिलेगा। तो अपने पास में डबल रिफ्रैक्शन की इवेंट नहीं होगी, द्विअपवर्तन नहीं होगा। इसको हम एक डाय-, अ, आगे डायग्राम से समझते हैं। नेक्स्ट डायग्राम जो है, देखिए हमने उसी डायग्राम को वापस कंसीडर कर लिया। ये आपका एक्स वाई सरफेस है कैल्साइट क्रिस्टल का और ये लाइट जो है ये नॉर्मल इंसिडेंस हो रही है। जो आपका इंसिडेंट वेव फ्रंट है वो ए बी है। ए और बी पॉइंट पर जाते ही according to Huygens first principle A और बी जो है वो सोर्स की तरह से काम करेंगे फॉर सेकेंडरी वेवलेट्स और यहाँ से अपने पास में लाइट जो है वो दो टाइप के वाइब्रेशंस में डिवाइड हो जाएगी, एज अ ऑर्डिनरी रे और एज अ एक्स्ट्राऑर्डिनरी रे। और ये दोनों ही रेज जो हैं वो सेम स्पीड से आगे की तरफ बढ़ेंगी क्योंकि ये दोनों रेज जो हैं वो एक ही दिशा में ऑप्टिक एक्सिस की तरफ जा रही हैं और ऑप्टिक एक्सिस की तरफ हमारे पास में वे velocity of ordinary ray equals to velocity of extraordinary ray, दोनों का वेग समान होगा। इसलिए अपने पास में ये जो बनने वाले तरंगाग्र हैं, ये ऑप्टिक, ये जो वेव फ्रंट्स हैं ये ऑप्टिक एक्सिस की तरफ जाते जाते दोनों एक साथ में बढ़ेंगे। तो इनसे बनने वाला जो अपने पास में रिजल्टेंट बनेगा, जो आपके पास में जो रिजल्टेंट बनेगा वो एक ही वेव फ्रंट बनेगा, सिंगल वेव फ्रंट मिलेगा। देखिए जहाँ पर ये पॉइंट्स मिल रहे हैं यहाँ से और ये जो पॉइंट मिल रहे हैं यहाँ पर, जब आप इन दोनों लाइंस को मिलाते हैं तो आपके पास में सिंगल वन वेव फ्रंट मिलता है। मीन्स आपके पास में डबल refraction नहीं होगा, द्विअपवर्तन की क्रिया नहीं होगी। इसको हम वापस देख लेते हैं। देखिए एक मिनट, आप ये और आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए ये जो है आपके पास में ये डायग्राम है। अब यहाँ पर आपके पास में देखिए जो गोलीय वेव फ्रंट है इसका जो डी पॉइंट है उसको आप इस गोलीय वेव फ्रंट से, ये जो सर्कुलर वेव फ्रंट है इसके सी पॉइंट से मिलाइए और यहाँ पर जो स्फेरिकल वेव फ्रंट है इसके जी पॉइंट को आप दूसरे स्फेरिकल वेव फ्रंट के एफ पॉइंट से मिलाइए तो आपके पास में ये टोटल एक ही वेव फ्रंट बनेगा, है ना। एक ही वेव फ्रंट बनने की वजह से अपने पास में दो वेव फ्रंट नहीं बन रहे हैं। इसका मतलब हमें एक ऑब्जेक्ट की दो इमेज नहीं मिलेंगी इस कंडीशन में और द्विअपवर्तन की क्रिया नहीं होगी, मतलब डबल refraction नहीं होगा। ठीक है, ये अपने पास में फर्स्ट केस है। अब हम चलते हैं हमारी सेकंड कंडीशन पे। सेकंड कंडीशन क्या है, यदि आपके पास में कैसा आपतन हो, त्रियक आपतन हो। त्रियक आपतन मीन्स ऑब्लिक्यू इंसिडेंस हो, मतलब लाइट रे जो है वो आपके पास में ये जो कैल्साइट क्रिस्टल का एक्स वाई सरफेस है इसमें नॉर्मल इंसिडेंस ना होकर के पर्टिकुलर किसी एंगल पर हमने इंसिडेंस किया। जैसे ही हमने इसको लाइट को यहाँ से इंसिडेंस किया, मतलब आपतित किया, तो यहाँ पर अपने पास में ये जो पॉइंट ए और बी है ये मिलकर के एक पर्टिकुलर वेव फ्रंट बना रही है। मीन्स हमने क्या किया, दो पैरेलल रेज ली जो पर्टिकुलर किसी एंगल पर इंसिडेंट्स हो रही हैं और यहाँ से एक लंब डाल दिया, एक परपेंडिकुलर डाल दिया ए बी जो अपने पास में as a incident wave front काम कर रहा है, आपतित तरंगाग्र की तरह से काम कर रहा है। अब यहाँ पर पॉइंट ए पर जैसे ही लाइट जाएगी, लाइट दो टाइप के वाइब्रेशंस में डिवाइड हो जाएगी। एक आपके पास में as a extraordinary ray काम करेगा और एक आपके पास में एज अ ऑर्डिनरी रे काम करेगा, ठीक है। अब आपके पास में, और ये जो है अपने पास में सेम वही कंडीशन है, ऑप्टिक एक्सिस आपके पास में परपेंडिकुलर डिस्टेंस पे है। अभी हम सेम ये एक ही कंडीशन फॉलो करके चल रहे हैं कि जब आपके पास में कैल्साइट क्रिस्टल से ऑप्टिक एक्सिस जो है वो परपेंडिकुलर है और उसी के प्लेन में है, ठीक है। अब यहाँ से हमने क्या किया, ये जो अपने पास में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे है ये इलिप्सॉइडल वेव फ्रंट बनाएगी और जो ऑर्डिनरी रे है ये स्फेरिकल वेव फ्रंट बनाएगी। हमने दोनों को बना दिया। अब ये दोनों जाकर के कहाँ मिलेंगे, ये ऑप्टिक एक्सिस पे मिलेंगे, क्योंकि हमने स्टडी किया है कि अपने पास में दोनों टाइप के वेव फ्रंट्स जो होते हैं स्फेरिकल और एलिप्सॉइडल, दोनों ही कहाँ पे मिलते हैं, ऑप्टिक एक्सिस पे, क्योंकि हमारे पास में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और ऑर्डिनरी रे दोनों की वेलोसिटी ऑप्टिक एक्सिस पर सेम है, तो ये दोनों यहाँ टच करेंगे। लेकिन यहाँ पर इसमें क्या होगा, अब इसका रिजल्टेंट वेव फ्रंट कैसे बनेगा उसको हम देखते हैं इसके नेक्स्ट डायग्राम में। देखिए जो ऑर्डिनरी रे है उसके लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, म्यू नॉट है ना, या म्यू ओ, और जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे है उसके लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, म्यू ई। तो यहाँ पर जैसे ही हमारे पास में दो पैरेलल रेज आ रही थी ए और बी, तो हमने क्या किया, यहाँ पर जैसे ही मैंने एक परपेंडिकुलर डाला ए बी, तो इसकी वजह से क्या होगा, जब तक यहाँ पर बी पॉइंट से निकलने वाली लाइट बी सी ट्रैवल करेगी, क्योंकि अपने पास में ए और बी जो है वो कैसे हैं, ये सेकेंडरी सोर्स की तरह से काम करेंगे, तो लाइट रे जब तक बी से सी पॉइंट तक पहुंचेगी इतनी देर में जो ए पॉइंट की लाइट है वो ए पॉइंट की लाइट जो है वो कितना ट्रैवल कर लेगी, ए डी ट्रैवल कर लेगी। कितना ट्रैवल करेगी, जैसे ऑर्डिनरी रे है, ऑर्डिनरी रे कितना ट्रैवल कर लेगी, B C into mu naught travel करेगी। ऐसे ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे कितना ट्रैवल करेगी, B C into mu E travel करेगी। कहने का मीन्स ये है जब तक बी रे जो है वो सी पॉइंट तक पहुंचेगी तब तक ए रे जो है वो डी पॉइंट तक पहुँच जाएगी, ठीक है। अब आप यहाँ पर जो ऑर्डिनरी रे है उसके लिए एक सर्कुलर वेव फ्रंट ड्रॉ करेंगे और जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे है उसके लिए इलिप्सॉइडल वेव फ्रंट ड्रॉ करेंगे। दोनों वेव फ्रंट्स जो है वो ऑप्टिक एक्सिस पर जाकर के कोइंसाइड होंगे, वहीं मिलेंगे, तो हमने ये ऑप्टिक एक्सिस पर दोनों को मिला दिया। अब यहाँ पर हमारे हमको क्या करना है, जो रिजल्टेंट वेव फ्रंट है उसको ड्रॉ करना है, जो परिणामी तरंगाग्र है आप उसको बनाएँगे। तो हमने क्या किया, सी पॉइंट से हमने एक टेंजेंट ड्रॉ किया। किस पर ड्रॉ किया, एक तो सर्कुलर वाले पे ड्रॉ किया और फिर हमने एक और टेंजेंट ड्रॉ किया जो हमने स्फेरिकल वेव फ्रंट पे ड्रॉ किया। तो हमें दो पॉइंट्स मिले, पहला पॉइंट मिला डी और इस जो आपके पास में इलिप्सॉइडल था उस पर पॉइंट मिला जी। तो आपके पास में एक तो वेव फ्रंट बना कौन सा, सी डी, और दूसरा वेव फ्रंट बना C G. Means by double refraction हमें दो वेव फ्रंट्स मिल रहे हैं। इसका मतलब यहाँ पे दो अपवर्तन की घटना होगी।
मैं आपको इन दी शॉर्ट एक बार और बता देती हूँ। ये आपका एक्स वाई प्लेन है कैल्साइट क्रिस्टल का। यहाँ से आपने लाइट को इंसिडेंट किया। यहाँ पर आपके पास में ए और बी दो पॉइंट्स हैं जहाँ से लाइट इंसिडेंट होना स्टार्ट हुई और ये रेज जो है आगे जा कर के दो टाइप में फ़िल्टर हो गई। ए पॉइंट पर जो है ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और ऑर्डिनरी रे में फ़िल्टर हो गई, सी पॉइंट पर ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे में फ़िल्टर हो गई। अब यहाँ पर अपने पास में ए पॉइंट पर जो लाइट है ये अपने पास में दो टाइप के वेव फ्रंट बनाएगी। ऑर्डिनरी रे जो है वो सर्कुलर वेव फ्रंट बनाएगी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो है वो स्फेरिकल सॉरी इलिप्सॉइडल वेव फ्रंट बनाएगी, दीर्घवृत्तीय तरंगाग्र बनाएगी। ठीक है, अब हमारे पास में जब बी से चलने वाली लाइट बी सी ट्रैवल करेगी उतनी देर में जो ऑर्डिनरी रे है ये कितना ट्रैवल कर लेगी, mu naught B C travel कर लेगी, और जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे है वो कितना ट्रैवल कर लेगी, mu E B C travel कर लेगी। इस वजह से ये लाइट जब यहाँ आगे पहुँच जाएगी डी और जी पॉइंट पर, जब तक अपने पास में ये बी से सी पॉइंट पर पहुँचेगी। तो अब हमने क्या किया, सी पॉइंट से हमने रिजल्टेंट वेव फ्रंट निकालने के लिए टेंजेंशियल ड्रॉ किया। किस पर, एक बार आ, हमने स्फेरिकल वेव फ्रंट पे ड्रॉ किया जो हमें डी पॉइंट पर जाकर के मिला, तो हमारे पास में रिजल्टेंट वेव फ्रंट कितना हो गया, सी डी हो गया। और दूसरा हमने टेंजेंट ड्रॉ किया यहाँ पर किस पर, जो इलिप्सॉइडल वेव फ्रंट है, तो वो कहाँ पर जाकर के मिला, जी पॉइंट पर जाकर के मिला। तो हमारे पास में रिजल्टेंट वेव फ्रंट कौन सा हो गया, सी जी हो गया। इस टाइप से हमारे पास में दो रिजल्टेंट वेव फ्रंट आ गए, सी डी और सी जी। ठीक है, यहाँ पर जो अपवर्तित तरंगाग्र हैं वो दो तरंगाग्र मिल रहे हैं, सी डी और सी जी। इसका मतलब हमारे पास में द्विअपवर्तन की क्रिया होगी। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपनी पढ़ाई जारी रखें। All the very best, bye bye.